नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याना नियूज एक्स्प्रेस और मैं हूँ आपके साथ चबी आईए रुक करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की और मतुरा में विकासकंड गोवधन के अंतरगत लोरिया पठी के गाव लोरिया में एक रास्ता जो लोरिया से आजल और गुनसारा को जोड़ता है बेहदी खराब स्थिती में हैं गड़े और घुटने से जादा कीचर हमेशा भरा रहता है यहां से निकलने में बच्चे और बुजर्ग महिलाओं एवं पुरुष्यों को खासी समस्याओं का सामना करना पड़ता है लगातार इस समस्या के बने रहने से गाव के कई बुजर्ग महिलाओं के पैर तूट च देखना ये होगा कि क्या आप शासन प्रशासन इनके इस दर्द को महसूस कर पाएगा या ये ग्रामे यूही नार्किय जीवन जीते रहेंगे आईए आपको दिखाते हैं क्या कहना है गाव के बच्चे बुजर्ग महिला और पुरुष्यों का मतुरा से हमारे समवाद दा केशा वाचार एक रिपोर्ट कौन सा गाव ये तो क्या समच्चा है रास्ते को लेकर आपके क्या कहना है इसके बारे में ये कब से ऐसे पड़ा हुआ है अच्छा तो आपने पहले कभी अवगत कराया किसी को बताये इसके विशे में कोई आया या देखने तो सरकार से क्या कहना चाहती है फिलाल क्या नाम है आपका कौन सा गाव ये तो ये क्या समच्चा हुई है आपके पैर में कहां गिरी थी तो आपने किसी से बताया नहीं किसी को परदान को या क्या क्या कहना चाहेंगे और सरकार से क्या हुआ था आपके पैर में कैसे तूट गया कहां गिरी थी आप कपसे कीचड हो रही है तो किसी से बताया नहीं प्रदान बगेरा या किसी अधिकारी को के बनाए तो क्या कहेंगी सरकार से अब भी किंगे से हम रस्ता स्वाप होई हम गिर गिर के शूट रहे हैं अब बोकर से चलती है इस रास्ते के कारश तूटके तूट आपका तो क्या समझ्या है रास्ते को लेकर एक दो तीन दिन पहले मैं यहां से जा रहा तो क्या कहेंगे सरकार सिसको कई बार आते हैं कई बार ऐसे ही ले आते हैं मगर कोई नहीं करता तो आप अगर थोड़ी सी वो करते तो यहां से और वहां तक बढ़ा वो खरंजरा हो जाए हमारे फेस्बुक पेज को लाइक फॉलो और शेर करें साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और ताजा खबरों के लिए बैल आइकॉन को दबाना न भूले